एवरिबडी इस टॉकिंग अबाउट राजु सिर्वास्तव। देगे वो लोग भी बात करें जिनको शायद हिंदी नहीं आती और जिस बहुत बुरी लेंग्वेज में राजु भाई बात करते हैं उससे भी दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं साउट के सूपर स्टाफ, प्रभास, राम चरन, यहां से सूरिया, कार्थी, इवन रजनी कान सहाब भी राजु सिर्वास्तव की मौत के बारे में लिख रहे हैं थी कि भाई वो एक महिने से होस्पिटलाइज हैं, हार्ट के उनको प्रॉब्लम थी, बीच में रूमर भी आये थे कि वो हमारे साथ नहीं रहे, लेकिन फैमिली ने बता दिया कि वो ठीक है, लेकिन अभी ओफिशली खबर आ गई है कि राजु सिर्वास्तव नहीं रहे और देखिए पूरे देश में अभी इस वक्त सन्नाटा इसी बात का है कि भाई सब को हसाने वाला सब को रूला कर चला गया, इस दावन जिसने एक बुनियाद रखे थी स्टैंडब कोमेडी की, इस दावन जिसने ऐसी ऐसी आपजर्वेशन करके हमें हसाय जिसके बारे में शायद ही कोई दूसरा इंसान सोच पाएगा, और देखिए इंडिया के नहीं इंटरनेशनल कॉमिक भी इनको सरधांजली दे रहे हैं, एवरीबडी इस टॉकिंग अबाउट राजु सिर्वास्तव, इनको बात करें जिनको शायद हिंदी नहीं आती और जिस बहुत बली इंग्वेज में राजु भाई बात करते हैं, उससे भी दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है, साउट के सूपरस्टाप, प्रभास, राम चरन, यहां से सूरिया, कार्थी, इवन रजिनी कान सहाब भी राजु सिर्वास्तव की मौत के बारे में लिख रहे हैं, अलु अर वहीं पर थे कि बहुत सारे ऐसे भी एक्टर्स हैं जिन्होंने एलिजाबेट की मौत के ओपर काफी कुछ लिखा था, रेस्ट इन पीश क्वीन, क्वीन हमें छोड़ कर चली गई है, सैट डे फोर इंग्लेंड, वो फलाना डिबकाने पता नहीं क्या-क्या बाते लिख दी की मौत पर चुप, उनको पता ही नहीं, यह दिखाता है धोरी मान से पर, यह दिखाता है कि हम वेस्टन कल्चर कितना फोलो करने लग गए हैं, वो लुड़ के एंगुच एक्टर जिन्होंने काफी दुख जता है दालिजाबेट की मौत पर लेकिन अभी वो सारे चुप है अब इनकी मैं ज़्यादा बात भी नहीं करूँगा, क्योंकि भाई, राजु भाई जैसा लेजेंड ना कोई था, ना कोई है, ना होगा जब तो यही कहेंगे, भगवान उनके आत्मा को शान्ती दे और शायद ही ऐसा को मेडें हिंद्स्तान में दुबारा चनम ले